हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपकी prose book Beehive chapter 1 the fun they had लेकर english by Ashima ma'am आपके सामने प्रेजेंट हुई है। जी हाँ, चैनल पर 9th क्लास का ये पहला वीडियो है। 10th क्लास के दो वीडियो चैनल पर अपलोड हो चुके हैं। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर आपके बड़े भाई या बड़ी बहन पढ़ती हैं 10th में, उनके साथ लिंक शेयर कर सकते हैं। तो बच्चों, आज आपकी प्रोज बुक का फर्स्ट चैप्टर मैम आपको समझाने जा रही हैं माइंड मैप के जरिए। उसके बाद वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेन करेंगी। चैप्टर आपको कैसे समझ में आया, कितना समझ में आया, कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर, क्योंकि मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आपको चैप्टर के क्वेश्चन आंसर याद करने की जरूरत ना पड़े, ताकि आप मेरी एक्सप्लेनेशन को सुनो और फटाफट से अपने आप आंसर करो। तो यहां पर the fun they had का मतलब क्या है कि वे मजा लेते थे। अब यहां पर मजा कौन लेते थे, इस टाइम के बच्चे या फिर पुराने टाइम के बच्चे? Okay, the fun they had. सबसे पहले ये जो स्टोरी है, this interesting story is composed by American writer, और उन अमेरिकन राइटर का नाम क्या है? इजाक असीमोव। ओके, ये आपको याद रखना है ऑथर का नाम। और ये जो स्टोरी है बच्चों, ये स्टोरी एक ऐसी स्टोरी है जो हमें भविष्य के बारे में बता रही है कि 100 साल बाद एजुकेशन सिस्टम कैसा हो जाएगा, ऐसा दो बच्चों को लगता है। ओके, दो बच्चे जो हैं डायरी राइटिंग में ऐसा लिख रहे हैं 100 साल बाद कि पुराने टाइम पर एजुकेशन सिस्टम ऐसा होता था, लेकिन आज एजुकेशन सिस्टम जो है वो ऐसा है। The fun they had, ये जो स्टोरी है इसमें मेन कैरेक्टर्स कितने हैं बच्चों? तो इस कहानी की मेन कैरेक्टर मार्गी, एक लड़की है जो 11 साल की है और 17 मई 2157 को वो डायरी राइटिंग कर रही है। क्यों कर रही है? उसका एक फ्रेंड है, अगला करेक्टर इस कहानी का है Tommy. Tommy is not a pet, okay, Tommy is a boy. Tommy जो है उसको एक रियल बुक मिली है, जो बुक्स आज हमारे हाथों में होती हैं। तो बच्चे बड़े सरप्राइज्ड हैं उस बुक को देखकर, और वो 13 इयर्स का बॉय है, यानी कि जो मार्गी है वो 11 साल की है और टॉमी जो है वो 13 इयर्स का है, 2 साल बड़ा है, 2 साल ज्यादा एक्सपीरियंस है इस बच्चे के पास, ऐसा ये बच्चा सोचता है। तीसरा करेक्टर इस कहानी में काउंटी इंस्पेक्टर है, ओके, और काउंटी इंस्पेक्टर के बारे में आप जब लेसन पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा ये कौन है, कौन सा इंस्पेक्टर है, जेल वाला इंस्पेक्टर या फिर कोई और इंस्पेक्टर। फोर्थ करेक्टर है इसमें मार्गी की मोम मिसेस जोन्स, जो मार्गी की मां है, ओके, और वो बच्चों को लेने आई हैं कि चलिए अब पढ़ाई का टाइम हो गया है। तो आज जो भी बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं, आज ये बच्चे जो वीडियो सुन रहे हैं, उन दो बच्चों के बारे में जो दो बच्चे सौ साल के बाद अपनी डायरी में एंट्री कर रहे थे और हम बच्चों को याद कर रहे थे कि ट्यूटर कैसे पढ़ाता था, बच्चे बुक्स को हाथ में लेके कैसे पढ़ते थे। तो स्टोरी शुरू करती हूं और इस स्टोरी में द ईयर 2157, ये जो ईयर है वो क्या इंडिकेट करना चाहता है, ये हमें बता रहा है। ये वो साल है जब मार्गी डायरी एंट्री कर रही है अबाउट किसके बारे में, कि टोमी को एक रियल बुक मिली है जो बुक आज हमारे हाथों में होती है। ओके, इस स्टोरी का थीम, इस स्टोरी का मॉरल क्या निकलता है, संदेश क्या मिलता है, मैसेज क्या है कि टेक्नोलॉजी जो है वो कभी भी ह्यूमन इंटरेक्शन को रिप्लेस नहीं कर सकती है। और सेंट्रल थीम क्या होगा इस स्टोरी का बच्चों, कि ट्रांसफॉर्मेशन बाय टेक्नोलॉजी, यानी कि पूरी की पूरी स्टोरी दो एरास पे फोकस कर रही है, एक डिजिटल एरा पे जहां पर ये दो बच्चे हैं टॉमी एंड मार्गी, और एक नॉर्मल एरा, कौन सा एरा, जहां पर हम सबने पढ़ाई की है और हम सबके ग्रैंड पेरेंट्स ने पढ़ाई की है। तो आइए पाठ मैं शुरू करती हूं, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक का बटन दबाए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, दोस्तों के साथ शेयर किए बिना भी बिल्कुल मत जाइएगा। Before you read the story we shall read is set in the future, यानी कि ये जो स्टोरी है वो हमें फ्यूचर के बारे में इंडिकेट कर रही है। When books and schools as we now know them will perhaps not exist, यानी कि जब आज हम ये किताबें पढ़ रहे हैं, हो सकता है आने वाले टाइम में ये चीजें एग्जिस्ट ना करें। How will children study then, तब बच्चे कैसे पढ़ रहे होंगे सौ साल बाद। The diagram below may give you some ideas, कुछ आइडियाज मिलेंगे इस डायग्राम को देखकर, यानी कि फ्यूचर का स्कूल कैसा होने वाला है। तो फ्यूचर के स्कूल में क्या होगा, लर्निंग थ्रू कंप्यूटर। वैसे आज भी हम कंप्यूटर्स के थ्रू सीखते हैं, लेकिन वो सारा टाइम ऐसा होगा कि हम स्क्रीन पर ही होंगे, वर्चुअल क्लासरूम्स होंगे, रोबोटिक टीचर, एआई तो आ ही गई है, यानी कि केरला में पहला स्कूल है जहां पर एआई टीचर जो है वो पढ़ाना शुरू कर रहे हैं। मूविंग ई टेक्स्ट, यानी कि वहां कॉपीज को ओपन करने की जरूरत नहीं रहेगी, वहां पर ई टेक्स्ट होगा। In pairs, discuss three things that you like best about your school and three things about your school that you would like to change. तो ये आप अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग लिखेंगे। चैप्टर है Margie even wrote about it that night in her diary. तो डायरी राइटिंग क्या होती है? डायरी राइटिंग में हम अपना एक्सपीरियंस लिखते हैं कि पूरे दिन में हमारे साथ क्या-क्या हुआ। ऐसा तो नहीं है हम ये लिखेंगे सुबह मैं इतने बजे उठी, इतने बजे ब्रश किया, नहीं, जो पूरे दिन में सबसे डिफरेंट कोई चीज हमारे साथ होती है तो हम डायरी राइटिंग में लिखते हैं। कुछ अच्छा होता है तो हम डायरी राइटिंग में लिखते हैं। तो मार्गी ने भी ऐसा ही किया, वो लिख रही है।
On the page headed 17 May 2157, तो ये पेज है जहाँ पर ये डेट डली हुई है। She wrote today Tommy found a real book. उसने लिखा है कि टॉमी ने आज रियल बुक को खोजा है। It was a very old book, ये बहुत पुरानी बुक थी। मार्गीज ग्रैंडफादर वंस सेड, मार्गी के ग्रैंडफादर थे जिन्होंने एक बार कहा था, when he was a little boy, boy यानी कि वो जब छोटे बच्चे थे, his grandfather told him, उनके भी दादाजी ने उन्हें बताया था that there was a time when all stories were printed on the paper, यानी कि यहाँ पर जो मार्गी के ग्रैंडफादर हैं उनके भी ग्रैंडफादर हैं जो ये बता के गए थे कि एक ऐसा टाइम था जब हम पढ़ते थे और चीजें जो थी पेपर पे प्रिंट हुआ करती थी, यानी कि मार्गी के ग्रैंडफादर ने भी जो पढ़ा वो स्क्रीन पे ही पढ़ा, लेकिन उनके जो ग्रैंडफादर थे उन्होंने बताया कि हम पेपर पे पढ़ा करते थे। दे टर्न द पेजेस, वो पेजेस को टर्न किया करते थे, which were yellow and crinkly, जो पेज कैसे होते थे, पीले पीले पड़ जाते थे जैसे बुक पुरानी हो जाती है, येलो पेजेस। और क्रिंकली का मतलब क्या होता है, क्रम्बल। कोई भी, अ, हम हाथ में अगर कागज लें और उसे अच्छे से हाथों में प्रेस करके फेंक दे और उसे दोबारा उठाए तो उसमें so many lines, so many folds हो जाते हैं, राइट। तो क्रिंकली का यहाँ पर क्रम्बल्ड मीनिंग होता है, okay, same meaning. It was awfully funny, और बड़ा ये फनी लग रहा था टू रीड वर्ड्स, उन वर्ड्स को पढ़ना, that stood still instead of moving the way they were supposed to, यानी कि वो वर्ड्स वैसे के वैसे ही बुक में दिखाई दे रहे थे। अगर हम टर्न भी कर लेते थे, स्क्रीन पे क्या होता है, हम मूव कर जाते हैं अगले पेज पे और फिर पुराना पेज हमें दिखाई नहीं देता, हम सर्च करेंगे लाइब्रेरी में हमने कौन कौन से पेज सर्च किए तब हमें मिलता है। लेकिन यहाँ पर मैं बुक का जो भी पेज ओपन कर रहा था, 50 पेज के बाद फर्स्ट पेज जब ओपन कर रहा था, वर्ड्स वैसे के वैसे ही थे, लेकिन स्क्रीन पे ऐसा नहीं होता, you know, तुम जानते हो। And then when they turn back to the page before it had the same words on it that it had when they read it the first time, यानी कि पहली बार उन्होंने 50 नंबर पेज पे जो पढ़ा वैसे का वैसा ही 50 नंबर पेज पे वो छपा हुआ है, वो इधर उधर नहीं हुआ, लेकिन स्क्रीन पे ऐसा नहीं होता है। गी सेड टॉमी, टॉमी ने कहा अरे what a waste, ये क्या वेस्टेज है। When you are through with the book, जब आप इस बुक के, अ, इस बुक से आप, अ, गुजरेंगे पढ़ते हुए, you just throw it away, आप इसे फेंक देंगे। I guess, मतलब ऐसा मैं अनुमान करता हूं कि मतलब आप अभी नाइन्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, टेंथ में आएँगे तो नाइन्थ की जो बुक्स है उन्हें साइड कर देंगे। तो वो सोच रहा है टॉमी ये तो वेस्टेज है। Our television screen must have had a million books, लेकिन हमारी जो टेलीविजन स्क्रीन की बुक्स हैं, यानी कि किंडल वगैरह हमारे पास होते हैं, उसमें तो मिलियन बुक्स होती हैं, and it's good for plenty more, और यहाँ पर बहुत ज्यादा मटीरियल भी रहता है। I would not throw it away, लेकिन मैं अपने टैबलेट को कभी फेंकूँगा थोड़ी। Same with mine said Margie, Margie ने कहा मेरे साथ भी ऐसा ही है। She was 11, वो 11 साल की है, and had not seen as many telebooks as Tommy had, लेकिन उसने इतनी टेलीबुक्स नहीं देखी जितनी टॉमी ने, क्योंकि टॉमी थर्टीन इयर्स का है और जो मार्गी है वो 11 इयर्स की है।
She said where did you find it उसने किससे पूछा? टॉमी से। अब वो अगला क्वेश्चन टॉमी से क्या कर रही है? She said where did you find it तुमने ये बुक कहां से प्राप्त की, कहां से मिली तुम्हें? इन माई हाउस। और जो टॉमी है वो बोलता है मेरे घर में। ही पॉइंटेड विदाउट लुकिंग, वो इधर उधर देखे बिना ही उसको पॉइंट करके बोला है, because he was busy reading, वो पढ़ने में बिजी है। इन द एटिक, एटिक क्या होता है? Space just below the roof, यानी कि उसको ऐसे भी कह सकते हैं used as a store room. तो स्टोर रूम में उसे वो बुक मिली। व्हाट्स इट अबाउट, ये किसके बारे में है? उसने लिखा स्कूल, स्कूल के बारे में। अब जो मार्गी है वो क्या क्वेश्चन पूछ रही है अगला? मार्गी वॉज स्कॉर्नफुल। स्कॉर्नफुल मतलब कि वो सोच स्कूल, वो सोच रही है school useless topic, what's there to write about school, ऐसा क्या है कि स्कूल के बारे में लिखे। आई हेट स्कूल, क्योंकि मार्गी को स्कूल बिल्कुल भी पसंद नहीं है। Margie always hated school, Margie हमेशा स्कूल से नफरत करती है। क्यों? But now she hated it more than ever, लेकिन अब वो ज्यादा नफरत कर रही है। The mechanical teacher had been giving her test after test in geography. जो उसकी मैकेनिकल टीचर है, और मैकेनिकल टीचर कौन है? क्योंकि वो स्क्रीन पे पढ़ती है तो रोबोट टीचर, एआई टीचर, वो उसको टेस्ट देती है और टेस्ट भी ज्योग्राफी में एक के बाद एक टेस्ट लगातार देती चली जा रही है। And she had been doing worse and worse, और एक में नंबर कम आए, उस दूसरे में और कम आए। पहले में अगर दस लिए हैं, दूसरे में सात, फिर चार, तो उसका जो ग्रेड है वो गिरता चला जा रहा है। Until her mother had shaken her head sorrowfully, और उसकी मम्मी भी जो है वो बड़ी वरीड है, बड़ी दुखी है। And send for the country inspector, sorry county inspector, यानी कि उस टेरिटरी के इंस्पेक्टर को वो क्या करती हैं, बुलाती हैं कि चेक करे वो मशीन को कि मशीन में कोई गड़बड़ तो नहीं है। अब यहां तक आपने क्या क्या पढ़ा, मैंने आपको बता दिया how old are Margie and Tommy, पता चल गया टॉमी कितने साल का है, मार्गी कितने साल की है। फिर आपने ये भी जान लिया what did Margie write in her diary, जो मार्गी है उसने अपनी डायरी में क्या लिखा है कि टॉमी ने एक रियल बुक फाइंड की है आज। अब आप बताइए had Margie ever seen a book before, क्या पहले उसने टेली बुक देखी हुई है, क्या रियल बुक इससे पहले उसने देखी हुई थी? अगर आपने चैप्टर को ध्यान से सुना तो अपने आप आंसर करेंगे यस और नो। ऐसी कौन सी चीजें थी, what things about the book did she find strange, वो हम अब आगे पढ़ेंगे। ओके, तो अब आगे बढ़ते हैं। He was a round little man. अब किसके बारे में बताया जा रहा है यहाँ पे? यहाँ पे काउंटी इंस्पेक्टर के बारे में कि वो कैसे दिखते हैं। He was a round little man, गोल मटोल से, चबी से, विद अ रेड फेस, उनका लाल लाल चेहरा, and a whole box of tools with dials and wires, और उनके पास मैकेनिकल टूल्स हैं। किस लिए? मैकेनिकल टीचर को चेक जो करना है। ही स्माइल्ड एट मार्गी, वो मार्गी पे हंसते हैं, and gave her an apple, और उसे एक सेब देते हैं। Then took the teacher apart, और फिर जो टीचर है उसे अलग कर देते हैं, मैकेनिकल टीचर को देखना है, जांचना है। Margie had hoped, hoped, Margie अब उम्मीद क्या कर रही है?
He wouldn't know how to put it together again. वो विश कर रही है कि इस इंस्पेक्टर से ये मैकेनिकल टीचर कभी भी ठीक ना हो पाए, but he knew how all right and after an hour or so there it was again, large and black and ugly with a big screen on which all the lessons were shown and the questions were asked. लेकिन वो जानती है कि थोड़े ही समय में ये मैकेनिकल टीचर ठीक हो जाएगी क्योंकि ये काउंटी इंस्पेक्टर इसे ठीक करने आया है। फिर मेरे को एक बड़ी स्क्रीन दिखाई देगी, यहाँ पे बहुत सारे लेसन देखूंगी मैं और बहुत सारे क्वेश्चंस भी मेरे से पूछे जाएंगे। That was so, that was not so bad. The part Margie hated most was the slot where she had to put homework and test paper. Margie को स्कूल तो बिल्कुल पसंद नहीं आता था। अब यहां पर आपको अपीयरेंस बता दी है एक काउंटी इंस्पेक्टर की और टीचर, और टीचर कौन सा, एक मैकेनिकल टीचर। वो कैसा दिखता है, वो बड़ा ब्लैक अगली और उसकी स्क्रीन जो है बड़ी लार्ज है। Most was the slot where she had to put homework and test paper. अब सबसे बोरिंग चीज और सबसे नफरत करने वाली चीज मार्गी को क्या लगती है, एक ऐसी स्पेस, एक ऐसा स्लोट उस मशीन के अंदर जहां पे उसे होमवर्क सबमिट करना है, टेस्ट पेपर सबमिट करना है। आपने कोरोना टाइम में देखा होगा वो क्लासरूम का एक ग्रुप बना दिया जाता था, उस क्लासरूम में आपके होमवर्क जाया करते थे, है ना। She always had to write them out in a punch code they made her learn when she was 6 years old. Actually हम किस भाषा में लिखते हैं, टीचर हमसे english में लेसन पढ़वाता है, टीचर english में एक्सप्लेन करता है, या फिर hindi वाला hindi में एक्सप्लेन करेगा। जैसा कि आपको पता है आपकी मैम का एक और चैनल है Hindi Learning By Ashima Mahajan, right. तो उस चैनल पर hindi और संस्कृत के चैप्टर भी अपलोडेड है। आप सबको तो नहीं पता होगा लेकिन कुछ को पता होगा, तो जिनको पता है वो अपने दोस्तों के साथ उस चैनल का लिंक भी शेयर कर सकते हैं। और इस चैनल का लिंक ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपकी टीचर बहुत ही आसान लैंग्वेज में आपको चैप्टर समझाने के लिए यहां पर प्रेजेंट हुई है। She always had to write them out in a punch code, लेकिन जो वो लड़की थी मार्गी, वो पंच कोड में लिखती थी, यानी कि अदर लैंग्वेज। और वो अदर लैंग्वेज कोई मराठी, hindi, पंजाबी नहीं थी, वो लैंग्वेज थी computer language. They made her learn when she was, और जब वो 6 साल की थी तब से ही उसने सीख ली थी ये punch code language. And the mechanical teacher calculated the marks in no time. अब यहां पर हम एग्जाम देते हैं तो थोड़ा ब्रेक मिलता है कि चलो अब टीचर चेक कर रहा होगा, लेकिन यहां पर जो मैकेनिकल टीचर है वो क्या करता है, वो फटाफट से कैलकुलेट करके मार्क्स भी सामने दे देता है स्क्रीन पर। आज पेपर दिया तो शाम तक रिजल्ट भी आ जाता है। The inspector had smiled after he was finished and patted Margie's head. अब इंस्पेक्टर क्या कर रहा है, मशीन ठीक कर रहा है, वो थोड़ी सी स्माइल करता है जब उसका काम कंप्लीट हो जाता है, और वो क्या करता है, पैटेड, जैसे शाबाशी देना, मार्गी के हेड पे, यानी कि उसके सर पे शाबाशी देता है, पैट करता है। He said to her mother, उसकी मां को कहता है, it's not the little girl's fault, ये लड़की की गलती नहीं है Mrs Jones, I think the geography sector was geared a little too quick. मुझे ऐसा लग रहा है कि जो ज्योग्राफी सेक्शन है ना वो कुछ ज्यादा, गियर्ड का मतलब होता है कि वो एक लेवल अप चल रहा है लड़की के लेवल के अकॉर्डिंग, यानी कि 11 साल की लड़की है, मान लो फिफ्थ में पढ़ती है तो क्वेश्चन उससे एट्थ क्लास के पूछे जा रहे हैं।
Those things happen sometimes, कई बार ऐसा हो जाता है मशीन के साथ। I have slowed it up to an average 10 year level, लेकिन मैं इसके लेवल को थोड़ा डाउन कर देता हूं। Actually the overall pattern of her progress is quite satisfactory, लेकिन इसका ओवरऑल जो पैटर्न है प्रोग्रेस का लड़की का, जो भी लड़की ने प्रोग्रेस की है वो सेटिस्फैक्टरी है, यानी कि संतोषजनक उसका रिजल्ट है। And he patted Margie's head again, उसने फिर से शाबाशी दी किसको, मार्गी को। किस लिए? To motivate her, to encourage her. Margie was disappointed, यानी कि मार्गी जो है वो दुखी हो गई है, लेकिन अभी भी क्या कर रही है, होप कर रही है। अब यहां पर बच्चों क्या डिसएडवांटेज है स्टूडेंट्स के लिए, आप देख रहे हो एक सिस्टम वाली टीचर है और एक टीचर जो आपको क्लासरूम में पढ़ाती है, और 100 साल बाद पता नहीं ये ह्यूमन टीचर होंगे या नहीं होंगे। तो क्या है, मतलब जो मैकेनिकल टीचर होता है उसको नहीं पता सामने किस लेवल का बच्चा बैठा है, एवरेज बच्चा है, अच्छा बच्चा है या कैसा बच्चा है, क्योंकि जो ह्यूमन टीचर होता है वो अपने एवरेज बच्चे पर ज्यादा क्या करता है, टाइम देता है, फोकस करता है, लेकिन मैकेनिकल टीचर तो एक तरह से ही चलता जाएगा। तो हमेशा टेक्नोलॉजी जो है वो ह्यूमन को क्या नहीं कर सकती है, ह्यूमन को कभी भी, जैसे हम कहते हैं ना, रिप्लेस नहीं कर सकती। हम कहते हैं ना कि जो ह्यूमन टीचर है ये ना हो तो अच्छी बात है, घर पे बैठ के हम पढ़े। नहीं बच्चों, जैसे अगर क्लास में एक बच्चा बैठा हुआ है 40 बच्चों के बीच में, वो बच्चा चुप बैठा है, वो छुपता रहता है कि टीचर मेरे से क्वेश्चन ना पूछे, लेकिन एआई यहां पर समझेगा थोड़ी आपको, लेकिन क्लास का टीचर आपको समझ सकता है, वो आपकी भावनाएं समझता है, वो आपकी तकलीफ समझता है, वो वो पेन समझता है कि बच्चा क्या चीज अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा, लेकिन एआई कहां समझ पाएगा। तो इसलिए जो ह्यूमन टीचर्स हैं वो हमेशा बेटर रहेंगे, क्योंकि ह्यूमन टीचर्स ही हैं जिन्होंने ये एआई टीचर बनाया है। Margie was disappointed, she had been hoping they would take the teacher away altogether. वो चाह रही है कि ये जो इंस्पेक्टर आए हैं अपने साथ इस टीचर को ले जाएं। They had once taken Tommy's teacher. उसने एक बार सुना था कि टॉमी की टीचर को एक मंथ के लिए जो इंस्पेक्टर था, काउंटी इंस्पेक्टर, वो जांच के लिए ले गया था, because the history sector had blanked out completely, क्योंकि टॉमी का हिस्ट्री सेक्टर एकदम ब्लैंक हो गया था, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, सब कुछ इरेज हो गया था उसमें से। So she said to Tommy, इसलिए उसने टॉमी से क्या कहा, why would anyone write about school, कोई स्कूल के बारे में क्यों लिखेगा। Tommy looked at her with very superior eyes. Tommy ने आ, उसकी तरफ देखा, मार्गी की तरफ, बड़े घमंड के साथ, क्योंकि वो 13 इयर्स का है तो वो समझता है मेरे को ज्यादा नॉलेज है मार्गी से। Because it's not our kind of school stupid, क्योंकि वो हमारे तरह का स्कूल नहीं है मूर्ख। This is the old kind of school, ये ओल्ड स्कूल है, that they had hundreds and hundreds of years ago, जो 100 साल पहले हुआ करते थे। He had, he added loftily, loftily क्या होता है कि एक सुपीरियर की तरह, एक सुपीरियर तरीके से, एक घमंड के साथ, एक कि मेरे को अच्छी तरह नॉलेज है ऐसे। Pronouncing the word carefully, centuries ago, centuries ago सौ साल। तो वो जो है वो बड़ी सुपीरियर वे में कहता है कि अरे सौ साल पहले तो ऐसे ही स्कूल हुआ करते थे। मार्गी वॉज डिसअपॉइंटेड, यानी कि हर्ट हो गई। Well I don't know what kind of school they had all that time ago. अब वो कह रही है मुझे नहीं पता सौ साल पहले कैसे स्कूल थे। She read the book over his shoulder for a while. वो उसके कंधे पर सिर रख के थोड़ा सा देख रही है, उस बुक को पढ़ रही है, कोशिश कर रही है। Then said anyway they had a teacher. तो वो कह रहा है कि तब टीचर हुआ करते थे। Sure they had a teacher, कहती पक्का टीचर तो हो गई, but it was not a regular teacher, लेकिन वो रेगुलर टीचर नहीं था, इट वाज अ मैन। तो टॉमी को वो बता, टॉमी जो है वो मार्गी को बता रहा है टीचर तो होते थे लेकिन मैकेनिकल टीचर नहीं होते थे, ह्यूमन बीइंग होते थे। It was a man. A man. अब ये चीज मार्गी के लिए बड़ी शॉकिंग थी। How could a man be a teacher, एक ह्यूमन बीइंग टीचर कैसे हो सकता है? ये सिचुएशन कौन सी चल रही है? सौ साल बाद की, यानी कि आप तो अभी बुक से पढ़ रहे हो, सौ साल बाद वाली जो पीढ़ी है वो कहां से पढ़ेगी? स्क्रीन पे, स्क्रीन पे सब कुछ पढ़ेगी, उसके लिए ये बुक जो है वो वेस्टेज है। Well, he just told the boys and girls things and gave them homework and asked them question. जी हाँ, पहले ह्यूमन बीइंग पढ़ाया करते थे और सारे लड़के लड़कियां एक साथ बैठते थे, होमवर्क भी मिलता था, वो डिस्कस करते थे, आस्क जो क्वेश्चन टीचर पूछती थी वो आपस में बच्चे डिस्कस करते थे। A man is not smart enough. तो मार्गी सोचती है कि ह्यूमन टीचर इतने स्मार्ट थोड़ी हो सकते हैं जितना हमारा ये एआई टीचर है। Sure he is, my father knows as much as my teacher. क्या तो वो टॉमी बोलता है कि अरे जो ह्यूमन टीचर हैं वो बहुत स्मार्ट हैं, मेरे पिताजी सब कुछ जानते हैं जितना ये मैकेनिकल टीचर जानता है। He knows almost as much I betcha. अब बेचा क्या होता है कि अब वो कह रही है कि मैं बेट करती हूं, I am sure वो सब कुछ जानते हैं। He knows almost as much. अब वो बता रहा है टॉमी कि मेरे पिताजी सब कुछ जानते हैं। Margie was not prepare to dispute that. Margie जो है वो बिल्कुल तैयार नहीं है किसके लिए कि मैं इस स्टेटमेंट पे कुछ भी बोलूं, क्योंकि उसके पास कोई पॉइंट ही नहीं है। She said I would not want a strange man in my house to teach me. वो कहती मुझे कोई भी स्ट्रेंज मैन नहीं चाहिए मेरे घर में आके मुझे पढ़ाए। Tommy screamed with laughter. Tommy जोर से हंसने लगा। You don't know much, तुम्हें नहीं पता, क्योंकि मैं तो भाई तेरह साल का हूं, मुझे ज्यादा पता है मार्गी, तुम तो ग्यारह साल की हो। The teachers didn't live in the house. Teacher घर में नहीं रहते थे। They had a special building, उनके लिए एक स्पेशल बिल्डिंग हुआ करती थी। And all the kids went there, सारे बच्चे वहां जाते थे। And all the kids learn the same thing, और सारे किड्स जो होते थे सेम थिंग सीखते थे। Sure if they were the same age, हाँ अगर वो सेम एज के हैं, पांच साल का बच्चा है तो पांच साल के बच्चे के लिए जो tutor, tutor in the sense कि जो टीचर क्लास में पढ़ा रहा है, अगर english पढ़ा रहा है तो सब बच्चों को सेम थिंग पढ़ाएगा।
But my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl it teaches and that each kid has to be taught differently. वो कह रही है कि मेरी माँ कहती है कि टीचर को एडजस्ट किया जाता है बच्चे के माइंड के अकॉर्डिंग। जैसा कि मैंने बोला एवरेज चाइल्ड है तो उस पर ज्यादा फोकस करेंगे क्योंकि हर बच्चे का लेवल अलग होता है। लेकिन रॉबर्ट में तो ये फीलिंग होती ही नहीं है, वो तो सबको एक जैसा ही लेक्चर देगा। कैसेट स्टार्ट हो गई है, वो कैसेट चलती रहेगी। Just the same they didn't do it that way, sorry, just the same they did not do it that way that, यानी कि टॉमी क्या कह रहा है कि जस्ट द सेम वो ऐसा नहीं पढ़ाते थे। uh, कौन कह रहा है? मार्गी कह रही है just the same they didn't do it, वो ऐसा काम नहीं करते थे that way then. If you don't like it you don't have to read the book. कहता कि अगर तुम्हें ये चीज पसंद नहीं है, if you are not okay with the school education के बारे में सुनना और पढ़ना, तो जाओ मुझे पढ़ने दो। If you don't have to read the book. I didn't say I didn't like it, Margie said quickly. Margie ने फटाफट से कहा अरे मैं मैं ऐसा नहीं कह रही। She wanted to read about those funny school, वो सुनना चाहती है, वो पढ़ना चाहती है फनी स्कूल्स के बारे में। They were not even half finish when Margie's mother called Margie school, यानी कि अब टाइम किसका हो गया स्कूल जाने का, स्कूल नहीं मतलब स्टडी करने का टाइम हो गया। तो मार्गी की माँ उसे बुला रही है, लेकिन दोनों ने अभी आधी भी बुक फिनिश नहीं की है। Margie looked up, not yet mama, नहीं ममा अभी नहीं। Now said Mrs Jones, and it's probably time for Tommy too, यानी कि टॉमी की भी स्टडी का टाइम हो गया है। Margie said to Tommy, Margie ने टॉमी से कहा can I read the book some more with you after school, यानी कि मेरी ये स्टडी का टाइम खत्म होने के बाद मैं तुम्हारे साथ ये बुक दोबारा पढ़ सकती हूँ। तो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा बीच में। What kind of teachers did Margie and Tommy have? तो मार्गी और टॉमी के पास कैसे टीचर्स थे बच्चों? मैकेनिकल टीचर्स। और उनके क्लासरूम में जो टीचर थी उसकी पहचान क्या थी? एक लार्ज ब्लैक स्क्रीन थी जिसमें लेसन्स आते थे, क्वेश्चंस पूछे जाते थे और टीचर बहुत अगली था, ब्लैक था। पढ़ा है ना? तो स्कूल तो चलता था लेकिन एक्सेप्ट टू डेज वो हम आगे पढ़ेंगे। Why did Margie's mother send for the county inspector? Margie की मां ने क्यों भेजा था काउंटी इंस्पेक्टर के लिए? क्योंकि मार्गी जो थी ज्योग्राफी सेक्टर में अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही थी, तो वो चेक करवाना चाहती थी कि ये सही तो चल रही है मशीन या नहीं। तो काउंटी इंस्पेक्टर ने क्या किया? What did he do? वो विजिट करने आया उनके घर पे, उन्होंने मार्गी को एक एप्पल दिया और मोटिवेट करने के लिए पैट भी किया उसके हेड पे, लेकिन उसने बोला इसमें लड़की की गलती नहीं है क्योंकि एक लेवल अप के क्वेश्चन उससे पूछे जा रहे हैं। Why was Margie doing badly in geography? What did the county inspector do to help her? उसकी हेल्प करने के लिए उसने क्या किया था?
अब मार्गी का जो मैकेनिकल टीचर था that was geared up a little too quick in the geography section. Result क्या आ रहा था? स्कोर बैड होता चला जा रहा था। और जब काउंटी इंस्पेक्टर ने विजिट किया, उसने देखा कि मैकेनिकल टीचर को थोड़ा सा मुझे एक लेवल पे स्लो डाउन करना पड़ेगा, इसलिए he also inform Mrs Jones that her daughter's progress progress was satisfactory. What had once happened to Tommy's teacher? एक बार टॉमी की टीचर को क्या हो गया था, आपने पढ़ लिया है, ब्लैंक आउट हो गया था completely history section. Did Margie have regular days and hours for school? If so why? तो मार्गी के पास रेगुलर शेड्यूल होता था स्कूल के लिए। अब आगे आप पढ़ोगे। और how does Tommy describe the old kind of school? Old kind of school के बारे में टॉमी ने क्या डिस्क्राइब किया है? बिल्डिंग होती थी, वहां बच्चे इकट्ठे जाते थे, पढ़ते थे, हंड्रेड ऑफ स्टूडेंट बैठते थे और विजिट करते थे बिल्डिंग की, और एक साथ खेलते थे, एक साथ सीखते थे। ओके, तो बच्चों अभी तक आपने what are the main feature of mechanical teacher and the school room that Margie and Tommy have in the story, उसके बारे में पढ़ लिया हुआ है। ओके, अब आप अपने शब्दों में फ्रेम कर सकते हैं, डोंट वरी, रिटर्न में बहुत इजी लैंग्वेज में आपके क्वेश्चन आंसर भी आगे मिलेंगे। अब पैराग्राफ 9 से पढ़ते हैं। Maybe he said nonchalantly, यानी कि अब वो कह रहा है ज्यादा उसने इंटरेस्ट नहीं दिखाया, ऐसे ही बोल दिया। He walked away whistling, सीटी बजाते हुए आगे बढ़ा। The dusty old book tucked beneath his arm, अपनी आर्म के नीचे दबाता हुआ अपनी बुक जो थी पुरानी उसको ले गया, डस्टी बुक थी। Margie went into the school room, और मार्गी जो थी वो स्कूल रूम में एंटर कर गई। और स्कूल रूम था कहां पे, कोई दूर थोड़ी था स्कूल रूम, उसके बेड के अगले या बेडरूम के आगे ही था उसका जो स्कूल रूम था। ठीक है, तो कोई आपसे पूछेगा स्कूल रूम कहां था, तो कहीं बाहर थोड़ी चले जाना है हमने। Next, it was right next to her bedroom and the mechanical teacher was on and waiting for her. अब मैकेनिकल टीचर का टाइम है, 5 बजे क्लास शुरू होनी है तो वो हो गई। It was always on at the same time every day except Saturday and Sunday. तो बता दिया आपको, सैटरडे संडे छोड़ के सेम टाइम पर क्लास जो थी ऑन हो जाती थी। Because her mother said little girls learn better if they learn at regular hours. तो उसकी माँ कहती थी कि छोटे बच्चे जो हैं वो जल्दी सीख जाते हैं अगर वो रेगुलर आवर में अपनी क्लास लें proper. The screen was lit up, जो स्क्रीन थी ब्लिंक करने लग पड़ी। एंड इट सेड, मतलब चल गई screen. Today's arithmetic lesson is on the addition of proper fractions, यानी कि आज का जो लेसन है वो किस पे, मैथ्स की क्लास चल पड़ी, उस पे अर्थमेटिक लेसन पढ़ाया जाएगा जिसमें एडिशन सिखाया जाएगा फ्रैक्शन का। Please insert yesterday homework in the proper slot. और यही चीज जिससे नफरत थी मार्गी को, क्यों? क्योंकि इसमें क्या था, प्रॉपर स्लॉट के अंदर कल का होमवर्क जो था इंसर्ट करना होता था। Margie did so with a sigh.
मार्गी हैप्पी तो नहीं थी, लेकिन उसने कर दिया। She was thinking about the old school. उसका दिमाग पढ़ाई में थोड़ी लग रहा था। अब क्लासरूम में तो टीचर पहचान जाता है उसकी शक्ल देखकर बच्चे की कि बच्चा मेंटली यहाँ है, फिजिकली है कि मेंटली है, लेकिन यहाँ स्क्रीन क्या समझेगी, स्क्रीन तो लगी हुई फ्रैक्शन समझाने। She was thinking about the old school, लेकिन बच्चा क्या है, उसके दिमाग में पुराना स्कूल सिस्टम चल रहा है। They had when her grandfather's grandfather was a little boy, जब मेरे दादाजी के दादाजी एक छोटे बच्चे थे और उनके स्कूल में सिस्टम कैसा होता था। अब मार्गी तो ये सोच रही है। All the kids from the whole neighbourhood came, मतलब कितना मजा आता होगा, सारे पड़ोसियों के बच्चे जो हैं एक साथ आते थे, लाफिंग हँसते थे, शाउटिंग चिल्लाते थे, in the school yard, sitting together in the school room, और स्कूल रूम में एक साथ बैठते थे, गोइंग होम टुगेदर, घर इकट्ठे जाते थे, at the end of the day, घर जब तक टाइम होता था, end of the day. They learn the same things, same चीजें सीखते थे सब, so they could help one another, तो होमवर्क में भी मदद कर देते थे, कोई किसी को डाउट होता था तो आपस में बैठ के डिस्कशन कर लेते थे, talk about it. And the teachers were people, और टीचर ह्यूमन बीइंग होते थे। Mechanical teacher was flashing on the screen, अब मैकेनिकल टीचर जो थी वो फ्लैश हो रही थी स्क्रीन पे। When we add fractions one by two and one by four, तो वो वहाँ पे क्वेश्चन आ गया कि one by two fraction plus one by four कैसे करेंगे। Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days, लेकिन मार्गी अभी भी क्या सोच रही है ओल्ड डेज के बारे में, ओल्ड स्कूल सिस्टम के बारे में कि वो कितना एक्साइटिंग था। She was thinking about the fun they had, और वो बच्ची क्या सोच रही है कि ह्यूमन टीचर्स होते थे, कितना मजा आता होगा बच्चों को। तो ये चैप्टर का नेम था the fun they had. तो दे कौन थे यहाँ पर? वो पुराने लोग, ग्रैंडफादर के भी ग्रैंडफादर, जिन्होंने रियल बुक्स पढ़ी हुई हैं। तो बच्चों आपने क्या सीखा इस स्टोरी से? The whole story focus on two eras, one is digital era, जहाँ पे कौन रहते थे? टॉमी एंड मार्गी, और एक नॉर्मल एरा जहाँ पे हम सबने सीखा हुआ है। अब क्वेश्चन आंसर्स हैं बच्चों, बहुत ही इजी लैंग्वेज में आपको क्वेश्चन आंसर मिलेंगे यहाँ पर। आप वो क्वेश्चन आंसर पढ़िए, समझिए, अपनी कॉपी पर नोट करना चाहें तो कर सकते हैं, और स्कूल जाने से पहले पढ़ के जरूर जाइएगा। How old are Margie and Tommy? पता है। What did Margie write in diary? पता है। ये सारे क्वेश्चन आपके जो हैं वो हमने डिस्कस कर दिए हैं। Where was Margie school? Next to her bedroom, right? Did she have any classmate? No. What subject did Margie and Tommy learn? History, geography and arithmetic. Answer the following with reference to the story. I wouldn't throw it away. Who says these words? Tommy. What does it refer to? It refers to the television screen. What is it being compared with by speaker? Tommy is comparing his digital class with the book he found. Sure, they had a teacher, but it was not a regular teacher. It was a man. Who does they refer to? So they refer to the kids who study in the old times. What does regular mean here? For Margie and Tommy, regular mean their digital classroom where mechanical teachers taught them. What is it contrasted with?
कि ओल्ड टाइम जो है कंपेयर किया जा रहा है मैकेनिकल टीचर्स के साथ, जो आज इन बच्चों के पास है। कौन से बच्चे? Margie and Tommy. What kind of teacher did Margie and Tommy have? तो शॉर्ट पैराग्राफ में 30 वर्ड्स में आंसर करना है आपको। तो मार्गी एंड टॉमी के पास मैकेनिकल टीचर्स थे, उनका क्लासरूम एक लार्ज ब्लैक स्क्रीन वाला था जहां पे लेसन आते थे, क्वेश्चंस पूछे जाते थे, ओके, और टीचर कैसा देखने में लगता था आपको पता है, और क्लास कब नहीं होती थी एक्सेप्ट 2 डेज वो भी आपको पता है। अपने वर्ड्स में लिखिएगा। Why did Margie's mother send for the county inspector? क्यों बुलाया था, मैंने डिस्कस कर दिया already. What did he do, ये भी मैंने डिस्कस कर दिया है आपको, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। उसके बाद why was Margie doing badly in geography, what did the county inspector do to help her, already मैं डिस्कस कर चुकी हूं। What had once happened to Tommy's teacher, ये भी आपको पता है, स्क्रीन ब्लैंक हो गई थी ना पूरी हिस्ट्री की, इरेज हो गया था सब कुछ। Did Margie have regular days and hours for school? Yes, regular, regular schedule रहता था उनका। 5 बजे क्लास ओपन होनी है तो 5 बजे ही होगी। जैसे फिजिक्स वाला की क्लास है 4 बजे से लेकर 8 बजे तक लगती है, तो वो रेगुलर टाइम है बच्चे को अटेंड करने का। How does, how does Tommy describe the old kind of school? Tommy describe the old school as a special old building where kids gather, study together, और वो आपस में बातें भी कर लेते थे, डिस्कशन भी कर लेते थे। How does he describe the old kind of teachers? कैसे होते थे old kind of teachers? They also given homework and test, they were, लेकिन बस इतना होता था कि मैकेनिकल टीचर फटाफट चेक करके आपको उसी टाइम दे देते हैं, और ये थॉरली चेक करते थे। फिर बच्चे का माइंड भी इन्हें पता चल जाता था एवरेज बच्चे को कैसे समझाना है, जो एआई टीचर नहीं कर सकते। अब 100 टू 150 वर्ड्स में आंसर करना है। What are the main feature of mechanical teacher and school rooms that Margie and Tommy have in the story? Why did Margie hate school? Why did she think the old kind of school must have been fun? तो ये सारे आंसर बच्चों आपको आगे मिलते चले जाएंगे। अभी तक चैप्टर आपको कितना समझ में आया है प्लीज मुझे कमेंट करके बताइएगा, बिकॉज आप भी मुझे मोटिवेट करते हैं कि मैं जल्दी से जल्दी चैप्टर लेकर आऊं। अगर आप ही उस वीडियो को नहीं देखेंगे, व्यूज ज्यादा नहीं बढ़ेंगे, तो आपकी टीचर भी तो डीमोटिवेट हो सकती है ना। तो मेरे को डीमोटिवेट मत कीजिए, बस इंस्पायर कीजिए by your views, by your comments. Please do subscribe also English by Ashima ma'am channel. Do you agree with Margie that schools today are more fun than the school in the story? Give reason for your answer. तो आप अपने शब्दों में आंसर दे सकते हैं। तो इस प्रकार पूरा चैप्टर हमने किया है कवर, माइंड मैप दे दिया, क्वेश्चन आंसर दे दिए, पूरे चैप्टर को समझा दिया गया है। मेरे को नहीं लगता कि मैंने कोई भी कमी छोड़ी होगी आपको चैप्टर समझाने में। तो आफ्टर 136 इयर्स मार्गी और ये जो टॉमी है वो सोच रहे हैं कि स्कूल जो है ओल्ड डे में कैसा होता था, यानी कि स्क्रीन पे सब कुछ नहीं होता था, हाथों में बुक्स हुआ करती थी, लेकिन वो इस चीज को बच्चे वेस्टेज समझते थे। ठीक है, okay students, take care, good bye.